Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ। बनाने में बहुत आसान है, देखने में बहुत प्रीटी ये डिज़ाइन है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं सिक्स के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको इसमें टू कर लेना है, तो आपका जो डिज़ाइन है वो अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली रो सीधी तरफ से रो वन right side से मैंने यहाँ पर फोर्टीन स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं, चौदह फंदे मैंने यहाँ पर लगाए हैं। पहली रो सीधी तरफ से रो वन right side से ध्यान से देखिएगा क्या करेंगे। पहला फंदा सीधा उतारा। अब इसके बाद यहाँ से हमने अपना रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, one two three four five, पांच फंदे उल्टे बना लिए, धागा पीछे करेंगे। अब एक फंदा सीधा बनाएंगे, लेकिन इसको दो बार धागा घुमाते हुए सीधा बनाई करेंगे, ठीक है। अब शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे, यही छह फंदे हम रिपीट करेंगे। चार फंदे सॉरी पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, टू थ्री फोर और ये फाइव। धागा पीछे करके एक फंदा सीधा और दो बार धागा घुमाते हुए इसको सीधा बुनाई करेंगे। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसको हमने सीधा बुनाई कर लेना है। अब आ जाइए रो टू पर रॉन्ग साइड से, ध्यान से देखिएगा इसमें भी क्या करेंगे। पहला फंदा उतारा, अब आगे वाला जिस जिसको हमने दो बार धागा घुमाते हुए बुनाई किया था, इसको यहाँ पर उल्टा बनाएंगे करेंगे, लेकिन इसको भी दो बार धागा घुमाते हुए उल्टा बुनाई करेंगे। फिर धागा पीछे ले जाएंगे, पांच फंदे सीधे, one two three four five. अब ये शुरू का एक फंदा छोड़ देंगे, यहां से लेके यहां तक फिर से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा उल्टा बनाए करेंगे, लेकिन इसको दो बार धागा घुमाते हुए उल्टा बुनाई करेंगे, जो हमने सीधी तरफ से भी दो बार धागा घुमाते हुए बनाया था, और पांच फंदे सीधे। अब इसी तरह से आपको रो फोर भी बनानी है, सेम यही रो आपको रो फोर भी बनानी है, ठीक है। रो वन टू ही रिपीट करनी है रो फोर में भी। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसको सीधा बुनाई कर लेना है। अब रो थ्री पर आ जाइए right side से, तो थर्ड रो भी सेम आपने रो वन की तरह ही बनानी है। पहले फंदा उतारा, पांच फंदे उल्टे, one two three four five, धागा पीछे करेंगे। अब एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे। देखिए दो बार धागा घुमाते हुए बनाया था, तो इसको यहाँ पर भी दो बार धागा घुमाते हुए बुनाई करेंगे। अब इसी तरह से आप इस रो को पूरा कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। पांच फंदे आपको उल्टे बनाने हैं और एक फंदा सीधा बुनाई करना है दो बार धागा घुमाते हुए। और रो फोर आपको रॉन्ग साइड से रो टू की तरह बनाई कर लेनी है। तो ये चार रो आप कंप्लीट कर लीजिए, फिर उसके बाद मैं बताती हूँ फिफ्थ रो हमारी किस तरह से पड़ेगी। जब आप इसकी चार रो कंप्लीट कर लोगे तो चार रो कंप्लीट करने के बाद आपका ये डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखेगा। अब आ जाइए रो फाइव पर, right side से पांचवी रो। इस रो को आपको ध्यान से देखना है क्योंकि इसमें हम ये डिज़ाइन डालेंगे। पहला फंदा इसमें उतारा, धागा आगे करेंगे। अब पांच फंदे उल्टे बनाई कर लेंगे, one two three four फाइव। धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो हमने धागे को दो बार धागा घुमाते हुए बनाया था, इसको फंदे को हम खोल देंगे। इसको खोलेंगे और इसे चार बार निकालेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। चार बार देखिए हमने अब इस फंदे को पकड़ लेना है। इस फंदे को पकड़ लिया। अब ये जो चार फंदे हैं इनको भी सिलाई के ऊपर ले लेना है इस तरह से। और ये जो फंदा हमने पकड़ा नीचे से, इनको हम इन चारों धागों के ऊपर से उतार देंगे। देखिए इस तरह से हम उतार देंगे और ये चारों धागे सिलाई पे ले लेंगे। अब इनको इस तरह से लेंगे सिलाई पे और इनका एक बुनाई कर लेंगे। ये देखिए इससे आपका ब्यूटीफुल सा डिजाइन बन जाएगा। अब यही हम रिपीट करेंगे एक फंदा छोड़कर पांच फंदे पहले उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए इसको फंदे को खोलेंगे, चार धागे खोलेंगे इसके, वन टू थ्री और ये फोर। अब इस फंदे को पकड़ लेंगे, साथ में ये चार धागे भी पकड़ लेंगे। अब जो फंदा हमने पकड़ा, यहाँ पर आप देख सकते हो जो फंदा हमने पकड़ा है उसको हम इसके ऊपर से उतार देंगे। ये देखिए इनके ऊपर से उतार देंगे। अब इनको भी एक फंदा बुना लेंगे। ये देखिए लास्ट के फंदे को हम सीधा बुनाई कर लेंगे। तो इससे हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन क्रिएट होगा। फिर यहाँ पर आप देख सकते हो। अब आ जाइए रो सिक्स पर रॉन्ग साइड से। तो इस रो को पूरा हम उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। रो सिक्स रॉन्ग साइड से पूरे फंदे हम यहाँ पर उल्टे बनाई कर लेंगे। देखिए अब आ जाइए रो सेवन पर right side से, सातवीं रो सीधी तरफ से। तो इसमें देखिए क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा उतारा, अब धागा अपनी तरफ लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनाई कर लेंगे, वन टू, दो फंदे उल्टे बुनाई कर लिए, धागा पीछे करेंगे। अब ये जो आगे वाला फंदा है यहाँ, इसको हम दो बार धागा घुमाते हुए सीधा बुनाई करेंगे। और सेम इसी की तरह हमने रो नाइन भी बनानी है, इसलिए इस रो को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब धागा आगे लाएंगे, पांच फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर फाइव, पांच फंदे उल्टे, धागा पीछे, शुरू के तीन फंदे छोड़ देंगे, यहां से लेके यहां तक फिर से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, दो बार धागा घुमाते हुए, ठीक है, धागा आगे करेंगे। अब पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। लास्ट में आपके पास वन टू थ्री फोर फंदे बचेंगे, तीन हम उल्टे बनाएंगे और एज स्टिच को हम सीधा बुनाई कर लेंगे। सेम इसी की तरह आपको रो नाइन भी बनानी है। ये देखिए अब आ जाइए रो एट पर रॉन्ग साइड से सेम इसी की तरह रो टेन भी बनानी है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा उतारा, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे बुनाई कर लिए, धागा आगे करेंगे। अब ये जो दो बार धागा घुमाते हुए बनाया था इसको दो बार धागा घुमा के उल्टा बनाने कर लेंगे, धागा पीछे, पांच फंदे सीधे, टू थ्री फोर फाइव। सारी रो हम इसी तरह से ही कंप्लीट करेंगे। जो हमने दो बार धागा घुमाते हुए फंदा बनाया था उसको हम उल्टा बनाई करेंगे, दो बार धागा घुमाते हुए बाकी के सारे फंदे सीधे बनेंगे। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसको हमने उल्टा बनाई कर लेना है। अब आप रो टेन तक कंप्लीट कर लीजिए, फिर मैं आपको बताती हूँ रो इलेवन हमारी किस तरह से।
तो अब रो टेन तक
टेन तक देखिए मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। अब आ जाइए रो इलेवन पर right side से, इसमें पहला फंदा उतारा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए आगे वाला जो दो बार धागा घुमाते हुए बनाया था इसको हम उतारेंगे, चार धागे इसके निकालेंगे। ये देखिए ये निकाल लिया हमने चार धागे। अब इस फंदे को पकड़ लेंगे और इसके साथ इनको भी पकड़ लेंगे। अब ये वाला फंदा जो हमने पकड़ा था नीचे से इसको उतारेंगे इन चारों फंदों के ऊपर से, चारों धागों के ऊपर से। फिर अब इन चारों धागों का भी एक फंदा बना लेंगे, ये देखिए। फिर पांच फंदे उल्टे और इसी तरह से हम पूरी रो बनाएंगे। ये शुरू के तीन फंदे छोड़ देंगे, यही हम रिपीट करेंगे। बहुत ही सिंपल सा आसान सा डिज़ाइन है ये, बस देखने में लगता है कि किस तरह से बनाया होगा। अगर आप एक बार पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा डिज़ाइन। अब यहाँ से देखिए फिर से हम चार धागे निकालेंगे, ये देखिए, फिर इसको पकड़ लिया और इनको भी ऊपर ले लिया। अब इस फंदे को इन चारों के ऊपर से उतार देंगे और फिर इनका भी एक फंदा बना लेंगे, ये देखिए। तो सारी रो हम इसी तरह से ही कंप्लीट करेंगे। लास्ट में ये तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे और एज स्टिच हम सीधा बुनाई कर लेंगे। अब रो 12 रॉन्ग साइड से पूरी उल्टी बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए रो 12 तक बनाने के बाद हमारा डिज़ाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही बारह रो हम रिपीट करते जाएंगे। अब मैं आपको दिखाती हूँ डिज़ाइन हमारा किस तरह से दिखेगा। आपको यहाँ पर बिल्कुल हल्का सा डिज़ाइन दिख रहा होगा, तो अब मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हमारा डिज़ाइन दिखेगा जैसे जैसे हम इसको बनाते जाएंगे। तो देखिए जैसे जैसे हम इस डिज़ाइन को बनाते जाएंगे वैसे वैसे देखिए हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन कुछ इस तरह से बनता जाएगा। इसमें आपको इतना क्लियर नहीं दिख रहा है जितना कि ये रियलिटी में बनता है डिज़ाइन, ये देखिए। सो I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, आपको डिज़ाइन पसंद आया होगा। मेक श्योर आपने वीडियो को लाइक किया है, चैनल को सब्सक्राइब किया है। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।